धूमकेतु सूर्य की परिक्रमा अत्यधिक दीर्घवर्तीय कक्षा में कर रहा है। क्या अपनी कक्षा में धूमकेतु की शुरू से अंत तक रैखिक चाल, कोणीय चाल, कोणीय संवेग, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा और कुल ऊर्जा नियत रहती है? सूर्य के अति निकट आने पर धूमकेतु के द्रव्यमान में ह्रास के ह्रास को नगण्य मानिए। देखिए, कोई धूमकेतु है और वो सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षा में चक्कर लगा रहा है। जैसे ये कोई स्थिति है और यहाँ पर ये कोई धूमकेतु है जो कि सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षा में चक्कर लगा रहा है। दीर्घवृत्तीय कक्षा है, इसमें ये धूमकेतु इस सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। देखिए, हमने यहाँ पर केपलर के नियमों में पढ़ा है, केपलर के नियमों में हमने जाना है, केपलर के नियमों में हमने ये देखा है कि जब ये जो दूसरा नियम है वो हमें ये कहता है, क्षेत्रफलों का जो नियम है वो हमें कहता है कि कोई पिंड समान समय अंतरालों में समान क्षेत्रफल तय करता है। इसका मतलब है कि जब यहाँ से यहाँ तक जाने में समय लगता है, उतना ही समय यदि यहाँ से यहाँ तक जाने में लगेगा तो ये जो क्षेत्रफल हैं वो समान होंगे, या जो समान क्षेत्रफल तय करते हैं कोई ग्रह या कोई उपग्रह, तो समान क्षेत्रफल तय किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब ये जो धूमकेतु इससे दूर होगा तो इसका जो वेग है वो कम होगा, चाल है वो कम होगी, और जब ये सूर्य के पास में होगा तो इसकी चाल अधिक होगी। तो रैखिक जो चाल है वो नियत नहीं रहती, रैखिक चाल नियत नहीं रहती, नियत नहीं रहती है, नियत नहीं रहती है। उसके पीछे रीजन क्या है समझ लीजिए। जब धूमकेतु सूर्य के पास होता है, सूर्य के पास होता है तो उसका, उसकी चाल अधिक, उसकी चाल अधिक, वह दूर होने पर, दूर होने पर चाल कम होती है, चाल कम होती है। फिर इसमें हमारे को पूछा गया है कोणीय चाल। देखिए दोस्तों, कोणीय चाल कोणीय चाल ओमेगा बराबर होता है v upon में आर, v भी चेंज हो रहा है और आर भी चेंज हो रहा है। यहाँ पर जब आर बढ़ता है, यदि इस वैल्यू का मान बढ़ता है तो इसका मान घट जाता है। यदि हम आर का मान बढ़ने पर यदि वेग का मान भी बढ़ जाता तो कोणीय चाल है वो नियत रह जाती, बट यहाँ पर एक राशि बढ़ रही है तो दूसरी राशि घट रही है। तत्पश्चात जो कोणीय चाल है वो भी नियत नहीं रहती, नियत नहीं रहती है। फिर इसमें हमारे को सी पार्ट में पूछा है कोणीय संवेग, कोणीय संवेग। देखिए दोस्तों, जो कोणीय संवेग है वो संरक्षित रहेगा, केंद्रीय बल के अधीन गति करता है। तो सभी केंद्रीय बलों के अधीन जो केंद्रीय बल होता है, केंद्रीय बल के अधीन गति करता है। इसका मतलब है कि ये गुरुत्वाकर्षण बल के अधीन धूमकेतु गति कर रहा है। केंद्रीय बल के अधीन कोणीय संवेग संरक्षित रहता है, कोणीय संवेग संरक्षित रहता है या कोणीय संवेग नियत रहता है, नियत रहता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो कोणीय संवेग है वो नियत रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। फिर देखिए इसमें डी पार्ट, गतिज ऊर्जा। देखिए गतिज ऊर्जा होती है हाफ एम we square. यहाँ पर वी का मान बदल रहा है, तत्पश्चात गतिज ऊर्जा भी नियत नहीं रहती। वी का मान बदलने से गतिज ऊर्जा का मान बदल जाता है, तो गतिज ऊर्जा नियत नहीं रहती है। इसमें हमारे को पूछा है स्थितिज ऊर्जा। तो देखिए दोस्तों, कुल ऊर्जा यहाँ पर नियत रहती है, लेकिन गतिज ऊर्जा बदल रही है इसलिए स्थितिज ऊर्जा भी बदलेगी। या हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि डिस्टेंस लगातार बदलती रहती है, तो स्थितिज ऊर्जा यहाँ से दूरी है, सूर्य से धूमकेतु की दूरी है वो लगातार चेंज होती रहती है, इसलिए स्थितिज ऊर्जा भी नियत नहीं रहती। और अंत में हम बात करेंगे कुल ऊर्जा की, तो कुल ऊर्जा सदैव नियत रहती है। तो किसी भी घटना के दौरान कुल ऊर्जा सदैव नियत रहती है। तो दोस्तों ये था हमारी पाठ्यपुस्तक का आठवां क्वेश्चन।